अपने घर के लिए जा रहा था, आलंबाग नहरिया चौराहे पे ग्रीन लाइट थी, उसके बाद मैंने गाड़ी थोड़ी आगे बढ़ाई, ट्राफिक बहुत था, फिर रेड लाइट हो गई, यातायाद का पालेन करते हैं मैंने अपनी गाड़ी को रोग दिया, राइट स जब तलक मैं बाहर आया, मैंने उससे पूछा मेरी क्या गलती है, कुछ नी बोली, फिर दुबारा उसने तोड़ा, चार-पांच बर मुबाईल पूरा डैमेज कर दिया मेरा, फिर पुलिस पस्यासन घरा था, उसने भी कुछ नी एक्शन लिया, मैं सिब यही चिला रहा थ कि महिला पुलिस बिलाई जाए, यह मुझे क्यों मार रही है, आपकी गाड़ी के बाद भी नुकसान किया था उसने, जी गाड़ी का भी नुकसान हुआ है, दोनों मिरर खराब करे हैं, और मेरा मोबाईल, और मेरा पैसा था उसमें, वो भी उने निकाला है, लगभा कि इत क्या आप थाने पहुंचे या आपके खलाफ भी कोई खायत कराई गई थाने में, थाने पे जाए हमें ले गए, तो हमने बोला, मेरी क्या गलती है, मुझे आप छोड़ दीजे, लेडिस का पक्ष लिया गया, उसकी रिपोर्ट लिखी, मगर मेरी कोई सुनवाई नहीं हु 150, और भी उधारा है बता रहे थे, कि आपके सथ कोई किसी और को भी घटना में उन्हों नहीं बता रहे था कि और नहीं कोई नहीं था, मेरी काड़ी खाली थी, मैं अपने घर जा रहा था, तो अब आज आपने यह मुख़दमा लिखवाया, किस तरह से आपने पर 24 गंटे में रहा हूँ, उसके बाद पिर आगे कैसे करवाई आप दुवारा थाने कैसे पहुंचे कैसे अपने महिला के ओपर F.I.R करवाई, यह हमाई वकील सहाब बैठे हैं इसे पूछे, यह बताएंगा, कब करवाई आज? कल, मैं छूड के आए फिर मैंने वकील सहाब के पास गया, हमाई रियाज सहाब वकील है, तो अभी पुलिस की करवाई से आप संतुष्ट हैं, या आप क्या चाहते हैं कि अभी और क्या उस वक्त की जो पुलिस का रवहिया था, क्या उससे भी नाखोश हैं, क्या चाहते हैं कि उनके ओपर भी कोई करवाई हूँ, मैं चाहता हूं मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट जो मुझे मेरी खराब हो गई है वो मुझे इज़त चाहिए और मेरी गाड़ी का जो नुफसान हुआ है जो भी कुछ हुआ वो मुझे दिया जाए और बस